Hello friends, welcome to EduACS, your education mentor. Friend, this session is regarding for the KARNATAKA STATE Counselling 2020. इस सेशन में हमको जानने को मिलेगा कि आफ्टर द नीट एग्जामिनेशन सभी स्टूडेंट्स को कॉलेज तक पहुँचने के लिए, अलॉटमेंट के लिए काउंसलिंग एक्टिविटी को फेस करना है। तो जैसे सभी स्टेट अपनी अपनी काउंसलिंग कराएँगे, वैसे KARNATAKA भी अपनी काउंसलिंग एक्टिविटी कराएगा। तो KARNATAKA की काउंसलिंग को किस हिसाब से स्टूडेंट को अप्रोच करना है, specially for the KARNATAKA students also, जो स्टूडेंट्स KARNATAKA से बिलोंग करते हैं, जिनके पास वहाँ की डोमिसाइल है और वहाँ के जो अलग से जो कोटाज हैं उनके लिए, और KARNATAKA में एडमिशन लेने के लिए आउटसाइड यानी कि ओपन कैटेगरी की जो सीटें होती हैं जहाँ पे अदर स्टेट को बुलाते हैं 20% सीट्स में, उसमें स्टूडेंट्स का काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट रहता है। काफ़ी रीजंस है KARNATAKA में, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन काफ़ी अच्छा है, जो कॉलेजेस जहाँ पे एडमिशन मिल रहे हैं वो काफ़ी पुराने मेडिकल कॉलेज माने जाते हैं। जिस और एट द मेन पॉइंट जो सबसे ज़्यादा स्टूडेंट को अट्रैक्ट करता है कि वो है ट्यूशन फीसेस। अगर हम ट्यूशन फीसेस भी देखते हैं तो इंडिया का लोवेस्ट स्लैब अपना KARNATAKA का ही फीस आता है। लास्ट ईयर भी फीसेस जो आपकी एनुअल थी that was under 8 lakh rupees, जिसकी वजह से KARNATAKA एक ऐसा स्टेट है जो एक लाइमलाइट स्टेट है। सभी स्टूडेंट का एक मेजर अट्रैक्शन पॉइंट रहता है, फर्स्ट चॉइस रहती है specially for the private medical college की वहाँ पे स्टूडेंट चाहता है कि मैं जाके वहाँ पे हमको एडमिशन मिले। तो ये जो इंटायर काउंसलिंग एक्टिविटी है, जो इसके मैट्रिक्स हैं, क्या कट ऑफ, क्या सीट्स, क्या फीसेस, ये सब चीज़ें के जो क्वेरीज रहती हैं स्टूडेंट के, वो सब आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे, जिससे कि आप अपनी जो काउंसलिंग एक्टिविटी करो KARNATAKA की, वो एक स्मूथ वे से कर लो, विदाउट एनी हैजल कर सके, जिससे आपको अपने स्कोर के अकॉर्डिंग KARNATAKA में सीट मिल सके if you having that score. तो ये सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं सेशन का। जैसे हम KARNATAKA की स्टेट काउंसलिंग की बात कर रहे हैं तो मेजरली ये काउंसलिंग जो होगी that is for the student of KARNATAKA, the student those who belong from the KARNATAKA. तो first of all we will discuss about the KARNATAKA students. तो KARNATAKA स्टूडेंट्स के लिए first of all we will start from the, the student matrix. Student का थोड़ा सा मैट्रिक्स देख लेते हैं कि what is the matrix of the student, कितने स्टूडेंट्स हैं जो इस नीट एग्जाम में KARNATAKA से स्पेशली रजिस्टर्ड कर रहे हैं। तो अगर 2019 का रिकॉर्ड उठा के देखते हैं, 2019 में क्या हुआ था, सो अराउंड 1,15,000 बच्चों ने रजिस्ट्रेशन कराया था from the state of KARNATAKA in order to appear in the NEET examination. इस साल का भी मैट्रिक्स आ चुका है अभी तक, तो इस साल भी अगर आप देखते हो तो कोई खास चेंज नहीं हुआ है। नियर अबाउट 1,19,000 स्टूडेंट्स ने KARNATAKA से रजिस्ट्रेशन कराया है। तो there is a very marginal, uh, change of just 4,000 students, इस 4,000 बच्चे बढ़े हुए हैं लास्ट ईयर से। और जो फाइनली रिजल्ट आया था लास्ट ईयर उसमें अराउंड 64,000 बच्चे क्वालिफाई हुए थे। तो जो क्वालिफाइंग रेट है KARNATAKA का दैट इज़ अराउंड 63%। तो हमको ये देखना है कि लाइक KARNATAKA STATE से नियर अबाउट इस मैट्रिक्स से जो हमको पता चल रहा है कि KARNATAKA STATE से इन द ईयर 2020, 2020 में नियर अबाउट 65,000 स्टूडेंट्स क्वालिफाइड होंगे।
in the NEET examination. और इन 65,000 बच्चों की फिर रेस स्टार्ट हो जाएगी in order to take the admission in the various medical programs and in order to get the admission you have to go through the counselling activity. तो इस सेशन को अच्छी तरह से समझ जाइएगा, जिससे जो आप काउंसलिंग एक्टिविटी आप करोगे जून के फर्स्ट वीक में स्टार्ट हो जाएगी, सेकेंड वीक में स्टार्ट हो जाएगी काउंसलिंग एक्टिविटी, तो एक स्मूथ वे से आप काउंसलिंग कर सको, कहीं पे आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, कोई हजल ना हो, बिकॉज काफ़ी सोर्सेज हैं आज की डेट में इंफॉर्मेशन के। तो एक टाइम ऐसा हुआ करता था कि बच्चे के पास इंफॉर्मेशन नहीं थी, आज के टाइम ऐसा है कि इतनी ज़्यादा इंफॉर्मेशन है कि एक हजल बन जाता है, एक क्योस सा हो जाता है कि we don't know what where to go and what to do. तो ये सब चीज़ें आज के सेशन से हम दूर करेंगे। तो ये हमने अपना KARNATAKA का मैट्रिक्स देख लिया। नाउ इस मैट्रिक्स के बाद हम सबसे पहले आ जाते हैं number of colleges teaching MBBS के ऊपर, स्पेशली हम एमबीबीएस के ऊपर डिस्कशन करने वाले हैं। ये जो काउंसलिंग होगी आपकी KARNATAKA STATE की, इसके अंदर मेडिकल के सारे प्रोग्राम आएंगे, MBBS, BDS, BMS, BHMS, Siddha, Unani. तो आप अपने स्कोर के according you can select any of the following medical program wherever you want अपनी कंडीशन के हिसाब से। बट इस सेशन में जो मेजर डिस्कशन होने वाला है that is on the for the MBBS program. तो अभी हम KARNATAKA का एमबीबीएस का सीट मैट्रिक्स के ऊपर थोड़ा सा देखते हैं कि in KARNATAKA what are the total number of colleges which are teaching the MBBS in both private and as well in the government medical sector. तो अगर हम KARNATAKA में देखते हैं, there are total 19 colleges which comes under the government platform. Total 19 government medical college हैं इन KARNATAKA और टोटल 36 मेडिकल कॉलेज है in the private medical college, जिसको हम सेल्फ फाइनेंस मेडिकल कॉलेज भी बोलते हैं। So KARNATAKA is having total number of 54 medical college. ये सबसे ज़्यादा सीट्स है KARNATAKA में। अगर आप किसी भी स्टेट में देखोगे तो इतनी ज़्यादा कॉलेजेस नहीं है। So KARNATAKA is having total 54 medical college which are running the MBBS program. अब जल्दी से इसमें देख लेते हैं कि सीट्स कितनी हैं। If you talk about the government medical college, so as of now government के अंदर 2900 सीट्स हैं, 2900 सीट्स हैं। और प्राइवेट के अंदर हम देखते हैं तो double five nine five, near about five thousand six hundred seats हैं in the private medical college. So जो <coughs> टोटल मैट्रिक्स आ रहा है that is 8495, near about you can say average of 8500 seats हैं KARNATAKA में। इतनी ज़्यादा सीट्स किसी भी स्टेट में नहीं है। नंबर 2 पे आपका स्टेट आता है Maharashtra, which is the second state which is having the maximum number of seats. तो ये टोटल नंबर ऑफ सीट्स हैं। अब ये total number of seat distribute होती हैं अलग-अलग कोटा में, अलग-अलग कैटेगरीज में, गवर्नमेंट में, प्राइवेट में, एनआरआई में, अलग-अलग कोटा में डिवाइड होती हैं। वो मेजर चीज़ है जिसको स्टूडेंट को समझना चाहिए, बिकॉज जनरली एक स्टूडेंट फ्रेम आउट करता है कि I want to take admission in the MBBS, but he should know like he want to take admission in the MBBS, that is okay, but वो किस कैटेगरी में आता है और उस कैटेगरी में क्या आपको KARNATAKA में सीट मिल पाएगी कि नहीं मिल पाएगी, ये चीज़ देखते हैं। तो ये जो हमने आपको मैट्रिक्स बताया कि नियर अबाउट 8500 सीट्स हैं KARNATAKA में, that are the colleges which comes under the KARNATAKA government platform. ये KARNATAKA के अंदर से आते हैं, केईए के अंदर से आते हैं। इसके अलावा भी KARNATAKA में 10 डीम यूनिवर्सिटी भी हैं which is under the central government. ये डीम यूनिवर्सिटी के अंदर कोई भी बच्चा, किसी भी स्टेट का बच्चा जाके एडमिशन ले सकता है। मेजर मेजर टॉप के इंस्टीट्यूट्स हैं वहाँ पे, कस्तूरबा गांधी Kasturba medical college Mangalore, Manipal काफ़ी फेमस कॉलेज है, इंडिया का सबसे पुराना कॉलेज है, J S S Mysore, K S Hegde काफ़ी अच्छे कॉलेज आपको मिलेंगे। केली बेलगांव 1964 का काफ़ी अच्छा कॉलेज है, सिद्धार्था मेडिकल कॉलेज है वहाँ पे, एनापोया मेडिकल कॉलेज है, इसमें मुस्लिम माइनॉरिटी भी है। लास्ट ईयर एक नया मेडिकल कॉलेज इसमें एड ऑन हुआ था, राजा राजेश्वरी, इससे पहले वो कर्नाटक के अंदर आता था, टोटल इसके बाद इसमें आया था। तो डीम्ड यूनिवर्सिटी का काउंसलिंग अलग होती है, that will be held on the M C C platform, medical council community की वेबसाइट पे होगा, वो काउंसलिंग पहले होगी, उसके अंदर कोई भी बच्चा उस इन सब सीट्स के लिए जा सकता है for the deemed university. But इस सेशन में जो KARNATAKA STATE की जो कॉलेजेस हैं हम उसके ऊपर मेजर डिस्कशन करने वाले हैं। तो हमने नंबर ऑफ सीट्स देख लिया, अब जल्दी से नंबर ऑफ सीट्स का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता है इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं, थोड़ा सा टेक्निकली है स्टूडेंट्स, तो अगर समझ में नहीं आ रहा है आप पॉज डाउन करके दोबारा से इसको समझ सकते हो, ठीक है। तो जो हमारे जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज है, तो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में the 15% seat will go to the all India quota, as you will be knowing about this thing. Near about 3% seat central pool quota के लिए निकल के जाती हैं। तो द रिमेनिंग 82% जो सीट्स बचती हैं that are for the KARNATAKA students, वो KARNATAKA स्टूडेंट्स के लिए सीट्स रहती हैं। <coughs> उसके बाद हम आ जाते हैं जल्दी से प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में। तो KARNATAKA में टोटल 36 प्राइवेट मेडिकल कॉलेज है जो अभी एम बी बी एस पढ़ा रहे हैं, और इन 36 मेडिकल कॉलेज में नियर अबाउट 5600 सीट्स हैं। अब इन सीट्स का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे रहता है, तो जो टोटल आपकी जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में सीट्स हैं इसका 40% फ्लैट तो चला जाता है गवर्नमेंट कोटा में, यानी कि सपोज कर लो टेक एग्जाम्पल की एक कॉलेज है उसके पास 100 सीटें हैं, तो 40 seats will go under the government quota, इसके अंदर केवल KARNATAKA के ही बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। अब रिमेनिंग 60% सीट्स बच जाती हैं। इन रिमेनिंग 60% में से 40% प्राइवेट सेक्टर को सीट दी जाती हैं फॉर द प्राइवेट कोटा, या कि हम इसको मैनेजमेंट कोटा भी बोल सकते हैं। अब ये जो 40% प्राइवेट सेक्टर में जो फीस निकली है, इसकी जो फीस थी last year that was around 8 lakh rupees, seven lakh ninety eight thousand. इसको और अच्छी तरह समझते हैं कि ये टोटल 40% है, इसके दो पार्ट में डिवाइड हो जाते हैं, 20% अलग, 20% अलग। 20% is reserve for the state of KARNATAKA state students only and 20% seats पे अदर स्टेट के बच्चे भी आके काउंसलिंग कर सकते हैं। सो, अगर आप किसी भी अदर स्टेट से बिलोंग करते हो और KARNATAKA में लो फीस कॉलेज के लिए जा रहे हो तो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में आपके लिए 20% सीट्स ही रिजर्व रहती हैं। अदर जो सीट्स हैं वो अलग-अलग कैटेगरी में जाती हैं। This is point to be noted. तो हमको टोटल नंबर ऑफ सीट्स पे नहीं देखना है, हमको सिर्फ ये देखना है कि कितनी सीट्स हमारे लिए अवेलेबल है। और रिमेनिंग 20% और बच गया, तो इस रिमेनिंग 20% में 15% एनआरआई कोटा को जाता है और 5% क्यू कोटा यानी कि अदर कोटा को जाता है। एनआरआई कोटा और क्यू कोटा की फीसेस काफ़ी ज़्यादा हैं, इनकी fees near about 36 lakh rupees, 40 lakh rupees से 50 लाख रुपीज़ एनुअल तक चल रही है। तो इतनी ज़्यादा फीस होने की वजह से मेजर रीज़न है कि काफ़ी लो कट ऑफ पे भी कॉलेज मिल जा, मिल जाता है उसमें। If you are just qualified even, तब भी आपको वहाँ पे काफ़ी अच्छी चांस है कि आप under the NRI quota and other quota के अंदर सीट ले सकते हो। बट जो मेजर अट्रैक्शन रहता है in the private medical college, वो जो फीस आपकी 8 लाख रुपीज़ के अंदर की जो फीस आ रही है वो आपका मेजर अट्रैक्शन रहता है। तो बाहर वाले बच्चों के लिए जो ओपन कैटेगरी के बच्चे हैं, जो अदर स्टेट के बच्चे रहते हैं, उसमें तो काफ़ी कॉम्पिटिशन रहता है, तो उसके कट ऑफ तो काफ़ी ऊपर जाते हैं। पहले हम आ जाते हैं स्टेट के बच्चों के ऊपर डिस्कस करते हैं। तो हमने सीट का डिस्ट्रीब्यूशन देख लिया। प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में 40% सीटें गवर्नमेंट कोटा हो गई, 40% में से बाकी का रिमेनिंग 60% में से 20% की जो प्राइवेट सीट्स हैं वो स्टेट के बच्चे को मिली in the different different categories wise, और आपका 20% सीट्स बाहर के बच्चों को मिली, 15% एनआरआई को, 5% इसमें। इसमें काफ़ी अपने माइनॉरिटी के भी कॉलेजेस हैं, मुस्लिम माइनॉरिटी, क्रिश्चियन माइनॉरिटी के भी कॉलेज हैं, जैसे कि अलामीन मेडिकल कॉलेज, ख्वाजा बंदा नवाज मेडिकल कॉलेज, इसमें मुस्लिम माइनॉरिटी चलता है, सेंट जॉन्स मेडिकल कॉलेज, इसमें क्रिश्चियन माइनॉरिटी चलता है। तो इनके भी रिजर्वेशन रहते हैं, इनका भी बेनिफिट मिलता है। But this all the reservation goes only for the state student. Other state का कोई भी बच्चा जाएगा वो सिर्फ जनरल ही काउंट होगा, you will be not counted, आपको कोई भी कैटेगरी का बेनिफिट नहीं मिलता है। इवन अगर आप प्राइवेट में ये माइनॉरिटी के भी कॉलेज में जाते हैं, मुस्लिम हैं, तो भी आपको उसका बेनिफिट नहीं मिला था लास्ट ईयर की काउंसलिंग में। हाँ, डीम्ड यूनिवर्सिटी में एन आई में जाएंगे तो बिल्कुल आपको रिजर्वेशन मिलेगा, but in the private medical college you will be counted as a general student if you belong to from some other state. तो ये हमने अच्छे से समझ लिया कि क्या सीट का डिस्ट्रीब्यूशन होता है। तो अगर बाहर वाले बच्चों के लिए अगर आप देखते हो तो नियर अबाउट आपको 500 से 550 के आसपास ही सीट मिलती हैं अदर स्टेट के बच्चों को। यही एक मेजर रीज़न है कि इतना ज़्यादा बच्चा स्टूडेंट इनरोल कराता है, बिकॉज फीस काफ़ी कम है, कॉलेज की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, और लेकिन नंबर ऑफ सीट्स काफ़ी कम है, जिसकी वजह से बाहर के बच्चों की कट ऑफ काफ़ी ऊपर जाती है। तो हमने यहाँ पे नंबर ऑफ सीट्स पे डिस्कस कर लिया, सीट्स के डिस्ट्रीब्यूशन पे डिस्कस कर लिया। अब हम आ जाते हैं काउंसलिंग प्रोसेस को समझ लेते हैं, फिर कट ऑफ के ऊपर आएंगे। पहले कि अगर हमको कर्नाटक में काउंसलिंग कराना है तो क्या प्रोसेस रहता है कर्नाटक की काउंसलिंग का, किस हिसाब से कर्नाटक की काउंसलिंग चलती है फ्रेंड्स। तो सबसे पहले काउंसलिंग में इनरोल होने के लिए सबसे पहले आपकी ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी जून के सेकेंड वीक से, most probably you can say around 12 से 15 अगस्त तक स्टार्ट हो जाएगी। जैसे ऑल इंडिया कोटा के फॉर्म्स आएंगे उसी के जस्ट विद इन अ वीक आपके कर्नाटक के भी फॉर्म आ जाएंगे। महाराष्ट्र और कर्नाटका ही पहले स्टेट्स हैं जो हर साल एप्लीकेशन फॉर्म सबसे पहले निकालते हैं। तो कर्नाटक में रजिस्ट्रेशन करने के लिए चाहे आप कर्नाटक के स्टूडेंट हो, चाहे आप किसी अदर स्टेट के स्टूडेंट हो, कहीं के भी स्टूडेंट हो, प्रोसेस एक ही रहता है। तो पहला प्रोसेस है कि आपको उसकी ऑफिशियल वेबसाइट K E A dot K A R dot N I C dot in, इसके ऊपर जाके आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद वहाँ पे आप अपने क्रीडेंशियल्स बनाओगे, यूज़र आईडी पासवर्ड अपना बनाओगे और एक ऑनलाइन एप्लीकेशन में जो भी आपसे डिटेल्स पूछी जाएंगी, your NEET score, everything, your name, address, your educational background, ये सब चीज़ आप वहाँ पे इंटर कर दोगे। अगर आप स्टेट वाले बच्चे हो तो अपनी कैटेगरीज भी इंटर करोगे, बाहर वा-, के, अदर के स्टेट के बच्चे हो तो you will be counted as a general student over there. <coughs> इस तरह से आपने ऑनलाइन जाके रजिस्ट्रेशन करा दिया और उसके बाद अपना जो काउंसलिंग की फीस है near about 1500 to 2000 rupees, वो आपने पेमेंट कर दी। ये आपका हो गया प्रोसेस नंबर 1। फिर नेक्स्ट प्रोसेस क्या होता है, उसके बाद होता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। जो KARNATAKA STATE की जो काउंसलिंग होती है उसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका फिजिकल मोड पे होता है, यानी कि स्टूडेंट को पर्सनली वहाँ पे जाके अपने डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई कराना होता है, ऑनलाइन प्रोसेस पे नहीं होता है। So if you belong to from any part of India, you belong to Haryana, Rajasthan, Uttar Pradesh, Maharashtra, Tamil Nadu, Pondicherry, whatsoever part of India, अगर आप कहीं से भी बिलोंग करते हो तो आपको फिजिकली जाना पड़ेगा। जो आपको सेंटर्स अलॉट होगा, मेजरली मैंगलोर और बैंगलोर में सेंटर्स रहते हैं, राजीव गांधी यूनिवर्सिटीज़ में रहते हैं, तो वहाँ पे जो भी आपकी डेट रहेगी उस डेट पे आप जाओगे, अपने डॉक्यूमेंट्स जितने भी हैं डॉक्यूमेंट्स प्रॉस्पेक्टस में लिखा रहेगा क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको रेडी करके जाना है, वो सारे अपने एकेडमिक डॉक्यूमेंट, नीट के सारे स्कोर कार्ड जो आपने अपने एप्लीकेशन फॉर्म भर के रखा है वो सारे डॉक्यूमेंट्स आप लेके जाओगे, वहाँ पे आप उसको वेरीफाई कराओगे, आपको रिसिप्ट मिलेगी और साथ में मिलता है आपको सी ई टी नंबर। बहुत इंपॉर्टेंट होता है ये सी ई टी नंबर, बिना सी ई टी नंबर के आप चॉइस फिलिंग नहीं कर पाते हो। तो आपने यहाँ पे देखा कि नंबर वन पे हमको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराना है, नंबर टू पे हमको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना है, जो कि एक फिजिकल प्रोसेस होता है अभी तक 2019 तक। 2020 में हो सकता है कुछ चेंज भी आ जाए, बट अभी तक ये आपका ऑनलाइन फिजिकल मोड पे होता है। नंबर थ्री पे फिर आपका आता है चॉइस फिलिंग। फिर आपको अपने स्कोर के अकॉर्डिंग चॉइस फिलिंग करने रहते हैं। कर्नाटक के बच्चे अपने स्कोर पे अलग चॉइस फिलिंग करेंगे, बाहर के बच्चे केवल प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में चॉइस फिलिंग करेंगे। और अगर कोई ऐसा बच्चा है जिसका स्कोर कम आ रहा है, 200, 250 का स्कोर आ रहा है और इवन 200 से भी कम का स्कोर आ रहा है और वो ईगर है कि no I want to study in the Karnataka only, तो सभी बच्चों के लिए कुछ ना कुछ है, तो आप भी जा सकते हो, लेकिन आपकी कैटेगरी अलग हो जाएगी। आप एनआरआई कोटा के थ्रू अप्लाई कर सकते हो या क्यू कोटा जो होता है उसके थ्रू अप्लाई कर सकते हो। तो if you can pay the fees, उसकी फीसेस काफ़ी ज़्यादा रहती है, 35 लाख, 40 लाख, 45 लाख रुपीज़ एनुअल रहती है। तो अगर आप फीसेस उतनी दे सकते हो तो आप लो स्कोर पे भी जाके कर्नाटका पे काउंसलिंग करा के सीट ले सकते हो। तो इस तरह से आप चॉइस फिलिंग करोगे, उसके बाद अलॉटमेंट आता है, एक मॉक अलॉटमेंट आएगा, उसमें आपको एक टेंटेटिव आइडिया मिल जाएगा कि कौन सा कॉलेज हमको मिल रहा है। अगर आप वहाँ पे स्वैप करना चाहते हो या रिशफल करना चाहते हो, यानी कि सिंपल लैंग्वेज में बोले तो हम कॉलेज को चेंज करना चाहते हैं, हम देख रहे हैं कि हमको सेंट जॉन्स मिल रहा है लेकिन मैं सोच रहा हूँ चलो एम एस रमैया के लिए ट्राई करें, तो आप अपने जगह पर एम एस रमैया को लगा सकते हो। इस तरह से आप कर सकते हो। आपको कैंपा कड़ा मिला, आप सोचते हो कि चलो ठीक है एम एस एम एस रमैया को ऊपर लगा देता हूँ या फादर मुलर को ऊपर लगा देता हूँ, तो इस तरह से आपको शफलिंग की चांसेस मिलती है और राउंड नंबर टू में अपग्रेड की भी चांसेस मिलती है। तो कुछ इस तरह से आपकी काउंसलिंग एक्टिविटी होगी। उसके बाद फिर आप लोग को फीस सीट अलॉट होने के बाद अपनी ट्यूशन फीसेस सबमिट करनी होती है और बाकी की फॉर्मेलिटीज़ करनी होती है। तो हमने यहाँ पे सारी काउंसलिंग एक्टिविटी के बारे में समझ लिया। अब सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो स्टूडेंट जानना चाहते हैं वो होता है कट ऑफ, कितने नंबर पे कर्नाटका पे सीट मिल जाएगी अगर मैं कर्नाटका से एमबीबीएस करना चाहता हूँ। तो कट ऑफ के ऊपर डिस्कस करेंगे। बाहर वाले बच्चों के ऊपर पहले डिस्कस कर लेते हैं, ओपन वाले स्टूडेंट्स के ऊपर पहले डिस्कस कर लेते हैं बिकॉज उनमें काफ़ी ईगर है। उसके बाद फिर हम स्टेट के बच्चों पर डिस्कस करेंगे। तो अगर आप आउटसाइड स्टेट के स्टूडेंट हो और आप कर्नाटक के प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में जो कि नॉर्मल फीस है अभी तक आठ लाख रुपए के अंदर की फ़ीस है, सेवन नाइन्टी एट की फीसेस है, उस पर अगर आप फीस लेना चाहते हो तो लास्ट ईयर KARNATAKA का जो एजुकेशन प्लेटफॉर्म है, काफ़ी बच्चे ऐसे थे, EduACS के भी प्लेटफॉर्म से काफ़ी बच्चों ने ऐसे काउंसलिंग कराई थी जिनको गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज अपने स्टेट में मिल रहा था, यूपी का में गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज मिल रहा था, लेकिन नया मेडिकल कॉलेज मिल रहा था, तो उन्होंने यहाँ पे एडमिशन ना लेके वहाँ के पुराने मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेना पसंद किया। ठीक है, तो because of the education platform, तो जो आपकी जो कट ऑफ स्टार्ट होती है वो तो बहुत ऊपर से स्टार्ट हो जाती है, that will be starting something around 580 marks के आसपास से स्टार्ट हो जाएगी, लेकिन कहाँ तक मिल जाता है तो 2019 का अगर हम कट ऑफ स्टैट्स के ऊपर डिस्कस करते हैं तो आप 2019 के ऊपर देखोगे तो आपको नियर अबाउट 550 तक का आपका सेकंड राउंड तक गया था और मॉपअप राउंड में नियर अबाउट 548 तक गया था। तो आप देख रहे हो कि कट ऑफ काफ़ी ऊपर है। अगर आपको KARNATAKA में लो फीस में सीट लेनी है तो आपका score should be something around 550। ये 2019 का प्लेटफॉर्म था। 2020 में क्या हो सकता है, तो 2019 से 2020 में देख रहे हैं तो इस नीट के एग्ज़ाम में नंबर ऑफ स्टूडेंट थोड़ा सा ही बढ़ा है, ज़्यादा बढ़ा नहीं है। और जो अभी तक जो कैलकुलेशंस निकल के आ रहे हैं उसके हिसाब से अगर आप KARNATAKA में एडमिशन लेना चाहते हो तो 550 के अबव का स्कोर तो एक कंफर्टेबल स्कोर माना जाएगा। लेकिन अगर आप लास्ट कट ऑफ या डेड कट ऑफ की बात करते हो कि कहाँ तक हमको मिल सकता है सर, तो उस कंडीशन में भी आपका टारगेट नियर अबाउट 540 नंबर तक होना चाहिए to be in the comfortable zone. ठीक है, 2 4 5 नंबर ऊपर नीचे होता रहता है, लेकिन एक कंफर्टेबल जोन का स्कोर सोचिए। लास्ट का सोचेंगे तो आप अपने आप को डेंजर जोन में डाल के चल लो। KARNATAKA में अगर आपको सीट चाहिए, अदर स्टेट से बिलोंग करते हो, so your score should be around 540। इतने स्कोर पे बहुत सारे स्टेट में गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में भी सीटें मिल जाती हैं, लेकिन KARNATAKA में वही बच्चे अप्लाई करते हैं जिनके स्टेट के कट ऑफ ऊपर जाते हैं, जैसे कि राजस्थान हो गया, दिल्ली हो गया, यूपी हो गया, केरला हो गया, इन सब स्टेट के कट ऑफ काफ़ी ऊपर जाते हैं। हरियाणा हो गया, यहाँ के बच्चे वहाँ पे मेजरली अप्लाई करते हैं बिकॉज इनके स्टेट में वो देखते हैं कि 580 पे सीट खत्म हो गई, 575 पे सीट हो खत्म हो गई। सब उसके बाद बच्चे की हंट स्टार्ट होती है कि they are targeting for the low fees college at the same time plus a good platform for the education. तो ये हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया ओपन कैटेगरी का कट ऑफ बाहर के स्टेट के लिए बच्चे के लिए कि अगर आप KARNATAKA में सीट लेना चाहते हो so your position should be at least 540 plus. Fine. NRI category या क्यू कोटा के थ्रू जाना है तो आप लो स्कोर पे 300, 250, 200 के स्कोर पे और लेस देन 200 पे भी आप टारगेट कर सकते हो, but in that condition your fees will be quite high, it will be something around 35 to 40 lakh rupees annually friends. Fine. Now हम मेजर आ जाते हैं KARNATAKA STATE के ऊपर। तो KARNATAKA में बाहर का बच्चा एक गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेता है तो बिल्कुल आप समझते हो ऑल इंडिया कोटा के थ्रू जा सकते हो। लास्ट ईयर जनरल का लास्ट कट ऑफ 585, ओबीसी का भी लास्ट कट ऑफ 585, तो 580 का मिनिमम टारगेट आप लेके चलो 2020 के लिए through all India quota in the government medical college. Now we will discuss about the KARNATAKA STATE student.
तो KARNATAKA STATE के जो स्टूडेंट्स हैं, जो आपके स्टेट में जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज है 19, उसमें जितनी भी सीट्स हैं वो सभी आप लोग के स्टेट्स के लिए है। तो उसमें क्या कट ऑफ जाता है कर्नाटक में, जैसा कि आप कर्नाटक से बिलोंग करते हो तो आपको पता है कि कर्नाटक में बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज हैं, ठीक है। रूरल कैटेगरी है, ट्राइबल कैटेगरी है, आपकी माइनॉरिटी की कैटेगरी है, उधर आपका लैंग्वेज वाइज लिंग्विस्टिक कैटेगरी भी आती है, टुलू, कन्नड़, तमिल, ये सारी कैटेगरीज भी आती हैं, हैदराबाद, कर्नाटका रीजनल कोटा भी लगता है। तो बहुत सारी डिफरेंट कैटेगरीज हैं। तो अगर आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, ठीक है, किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो और आप गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के अंदर सीट टारगेट कर रहे हो, तो 500 का नंबर आपको पता है बिल्कुल कंफर्टेबल नंबर है, आसानी से आपको सीट मिल जाएगी जनरल के सारी कैटेगरी में। 500 से अगर 10, 15, 20 नंबर स्लिप भी होता है तो भी आपको आसानी से सीट मिल जाती है। लास्ट ईयर के कुछ कट ऑफ को लेकर हम प्रोजेक्शन करते हैं, यहाँ पे सिर्फ हम जनरल कोटा की बात करेंगे। तो लास्ट ईयर जनरल में नियर अबाउट फाइव फोर हंड्रेड फोर्टी नंबर तक सीट मिली थी, 440 तक सीट मिली थी। कॉलेज का नाम था आपका केवीजे मेडिकल कॉलेज में आपको 440 तक मिली थी। हाईएस्ट कट ऑफ आपका बैंगलोर मेडिकल कॉलेज में गया था, बट, बट ऑब्वियस सी बात है। <coughs> उसके बाद जिन बच्चों की सीट इसमें छूट जाती है गवर्नमेंट में, वो सेकेंड अटैम्प्ट देखते हैं कि जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज के अंदर गवर्नमेंट कोटा है उसकी फीस रहती है नियर अबाउट 1,50,000 रुपीज़ एनुअल की आपकी रहती है, इंक्लूडिंग ऑल द थिंग्स। तो उसके अंदर भी ज़्यादा फ़र्क नहीं आता है। उसके अंदर, अंदर आप जाते हो <coughs> तो उसके अंदर आपकी जो कट ऑफ आपको मिलेगी that will be something around 450 number तक आपको आसानी से मिल सकती है। और प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में अगर आप 8 लाख रुपीस की फ़ीस को भी टारगेट कर रहे हो माय डियर फ्रेंड्स, तो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में भी आपकी 8 लाख की फ़ीस के ऊपर भी your score should be something around 430, 450 के आसपास, तो आपको सीट मिल जाएगी। एनी हाउ कर्नाटक में अगर आप बिलोंग करते हो, कर्नाटक से आई जे, आई आर, आई जो अलग अलग आपके कैटेगरीज हैं, इनके अंदर प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में 8 लाख की फ़ीस के ऊपर अगर आप जाते हो तो समथिंग अराउंड 450 से ऊपर का नंबर एक कंफर्टेबल स्कोर माना जाएगा। और प्राइवेट मेडिकल कॉलेज का जो गवर्नमेंट कोटा 40% का है उसके लिए your score should be around 470 एक कंफर्टेबल स्कोर माना जाएगा। और गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में near about something less than 500, 500 का अबव नंबर लेके आते हो तो यू आपको उसका बेनिफिट मिलेगा, आपको अच्छे मेडिकल कॉलेज में पढ़ने का मौका मिलेगा। But due to any reason you are not able to secure 500 marks in the NEET examination, you are lacking with some 5, 10, 20 numbers, you are something getting like five, 470 और 460, then even you can get the government medical college in the KARNATAKA STATE itself. But you have to see from which category you have, you belong. ठीक है, ये सब चीज़ों को देखते रहना है। इसके बाद ही जैसे हमने बताया कि काफ़ी रिजर्वेशन भी रहते हैं कर्नाटका में, जितने माइनॉरिटी वाले रिजर्वेशन रहते हैं, मुस्लिम माइनॉरिटी रहता है, क्रिश्चियन माइनॉरिटी रहता है, क्रिश्चियन माइनॉरिटी के अंदर भी सब कैटेगरीज रहती है, रोमन कैथोलिक कैटेगरीज रहती है। इनके अंदर भी अगर आप देखते हो तो इनके अंदर भी नियर अंडर 400 के अंदर आसानी से आपको सीटें मिल जाती हैं। और जो भी आपकी कन्नड़ को, जो लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज़ है लाइक कन्नड़ हो गया, तमिल हो गया, टुलू हो गया, इन सब के अंदर भी अगर आप देखते हो तो something with the score of 420 और to 425 you can easily grab down the seat in the KARNATAKA STATE। तो हमने देखा कि <coughs> कर्नाटक में से किसी कोई भी बच्चा है जिसका स्कोर 430 के अबव आ रहा है तो हमको एमबीबीएस में सीट मिल रही है। बट इससे हमको समझने की बात यह है कि काफ़ी बच्चे होंगे, नियर अबाउट 65,000 बच्चे क्वालिफाई होने वाले हैं, तो एक सेगमेंट में ही बच्चे हैं जिनका स्कोर इतना आ रहा है। So if the student is getting something around under 400 numbers, the student is getting 350, 300, 250, तो उस कंडीशन में आपको स्टार्टिंग से प्रिपेयर रहना है कि KARNATAKA STATE की काउंसलिंग से तो मेरा कुछ होने वाला नहीं है। Here if I am applying for the counselling तो मुझे सीट नहीं मिल रही है। So you should target the other counselling at the same time. आप देखो if you can go in the deemed university, आप डीम्ड यूनिवर्सिटी में के लिए काउंसलिंग करो, और if you don't want to go in the deemed university there will be other state, open state, Pondicherry रहेगा, तमिलनाडु रहेगा, उधर जा सकते हो। इधर नॉर्थ इंडिया के काफ़ी स्टेट्स रहते हैं, आप इधर आ सकते हो लो, लो स्कोर के ऊपर सीट लेने के लिए। काउंसलिंग सेलेक्ट करना फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ रहती है, because at the time of counselling near about 28 से 30 काउंसलिंग चलेंगी, हर स्टेट अपना अपना काउंसलिंग करा रहा है, डीम्ड यूनिवर्सिटी में सेंट्रल में अलग प्लेटफॉर्म खुला हुआ है। बट यू शुड नो, केवल काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना is not your target. Your target is to get a good medical college on the basis of your score. So you should know on the whatever the score you are having in the NEET examination, जो भी आपका स्कोर आ रहा है नीट एग्जामिनेशन का, first of all the student have to select in which counselling I have to register और in which counselling I have to enroll. So कि कौन सी काउंसलिंग में मैं रजिस्टर करूँ कि जिस काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करके मैं सीट ले सकूँ। Because specially in the private medical college, government का तो अलग फंडा रहता है कि गवर्नमेंट में अगर आप देखो तो लाइक गवर्नमेंट में अगर आप देखते हो तो कट ऑफ धीमे धीमे डाउन होते हैं मॉपअप राउंड तक, पर प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में जो अच्छे मेडिकल कॉलेज हैं फर्स्ट राउंड में फिनिश हो जाते हैं। सेकंड राउंड में अगर आप 400 का स्कोर लेके गए तो जो फर्स्ट राउंड में आपको मिल सकता था वो सेकंड राउंड में नहीं मिलेगा। You will be getting other colleges with higher fees. So the round of the counseling also plays a very important role. So you have to select with the starting of the counseling ki which counseling I have to offer on the basis of my score. So ये सब सारा कैलकुलेशन था for the KARNATAKA students, for the KARNATAKA STATE Counselling. तो आज इसमें जल्दी से इसको कंक्लूड करते हैं जो मेजर की पॉइंट्स थे। सेकेंड वीक ऑफ जून से आपकी कर्नाटक की काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी। अदर स्टेट का बच्चा है, कोई भी किसी के भी स्टेट का है, तो कर्नाटक में अगर आप काउंसलिंग कराना चाहते हो आपके पास दो प्लेटफॉर्म है। पहला तो डीम्ड यूनिवर्सिटी है, you can go in the deemed university, they are the very good deemed universities in the KARNATAKA. KARNATAKA is known for the sound education in India. और <clears throat> कर्नाटका में अगर आप डीम्ड यूनिवर्सिटी में नहीं जाना चाहते, you want to go for the low fees colleges specially, तो लो फीस कॉलेजेस में आपको कर्नाटक में अगर एडमिशन लेना है तो your score should be around 540 plus open category के अंदर। इस साल हेल्थ मिनिस्ट्री ने एक नोटिस निकाला था बोर्ड ऑफ गवर्नर्स को, जिसमें ये नोटिफाई किया गया था कि हम 70% फीसेस सभी को, अ, 70% सीट सभी प्राइवेट कॉलेज में से ले लेंगे और इनकी फीसेस को कम कर देंगे। अभी ये चीज़ ऑन पेपर्स है, अगर ये चीज़ होती है 70% नहीं, स्टार्टिंग होती है धीमे धीमे से, तब 70% तक पहुंचते हैं, ये भी एक नेचुरल सी चीज़ है।
तो अगर कुछ फीसेस कम की जाती है गवर्नमेंट की तरफ से तो बिल्कुल इस कट ऑफ के ऊपर भी फ़र्क पड़ेगा। अगर फीसेस कम नहीं होती हैं, 2019 के हिसाब से चलती हैं तो कट ऑफ इसी हिसाब से रहते हैं। लेकिन अगर अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे आठ आठ लाख के फीसेस आ गई जैसे गवर्नमेंट ने टारगेट किया था, तो अब ये कट ऑफ भी स्लिप हो जाएगा और that can touch to the landmark of 500 और even can go under 500 marks also. So this is how you have to proceed for the counselling friends. इस सेशन को अगर नहीं समझ में आया, काफ़ी कुछ टेक्निकल चीज़ें थी, आप दो तीन बार देखो। जैसे कि कोई भी क्वेश्चन होता है एक बार में नहीं समझ में आता है, दो तीन बार हम प्रैक्टिस करते हैं तो समझ में आता है। तो दो तीन बार अगर आप देखते हो तो आपको हो सकता है आप ये चीज़ें हैं KARNATAKA की टेक्निकल चीज़ें आपको आसानी से समझ में आएगी। और अगर आपको लगता है कोई आपका फ्रेंड ऐसा है जिसको ये इन्फॉर्मेशन यूज़फुल हो सकती है उसकी काउंसलिंग के लिए, तो आप बिल्कुल इस वीडियो को शेयर कर सकते हो, सेशन को शेयर कर सकते हो कि आपके साथ साथ दूसरों की भी हेल्प हो सके, वो भी KARNATAKA की काउंसलिंग के बारे में जान सकते हैं मेरे friends. And you can subscribe this channel also. इस ये चैनल आपका EduACS का जो प्लेटफॉर्म है, सारी काउंसलिंग एक्टिविटी आपकी होस्ट करने वाला है फ्रॉम स्टार्ट टू लास्ट। हमारे सेशंस को देख के आप अच्छी तरह से चीज़ों को लर्न कर सकते हो और अच्छी एक स्मूथ काउंसलिंग करके एक अच्छे मेडिकल कॉलेज तक जा सकते हो। इवन उसके बाद भी अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है, you are having some confusion after that also, then you can enroll with us. आप हमसे रजिस्टर्ड हो सकते हो for the paid counselling activities. We our team will mentor you out. हम आपको मेंटर करेंगे कि आप अपने स्कोर के अकॉर्डिंग, अपने बजट के अकॉर्डिंग, अपने रीजन के अकॉर्डिंग, अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग किस तरह से काउंसलिंग में प्रोसीड करो कि स्टार्टिंग में ही आसानी से आपको एक अच्छा और बेस्ट मेडिकल कॉलेज मिल जाए जो आपका स्कोर डिजर्व करता है। This is the most important thing because counselling means merit. इसमें कुछ जादू नहीं होता है कि you are getting a score of 200 and you can go in the Manipal Medical College, KMC Manipal. You have to get that marks in order to go, go and in that college. हाँ, कुछ चीज़ें टेक्निकल होती हैं कि if you are changing your category, आप एन आर आई कैटेगरी का बेनिफिट ले रहे हो, you are taking a benefit of some other category जिसमें फीसेस ज़्यादा हैं, तब हाँ आपको ब-, बिल्कुल कम मार्क्स में भी मेडिकल कॉलेज मिल सकता है। बट ये कुछ ही बच्चे कर पाते हैं, ज़्यादातर बच्चे नहीं कर पाते हैं फ्रेंड्स। तो ये सेशन था आज का। होपफुली सेशन में हम आपको कुछ काउंसलिंग के बारे में गाइड कर पाए होंगे। सेशन अच्छा लगा तो अपने फ्रेंड्स के बाद भी शेयर कीजिए। जल्दी मिलते हैं एक और नए सेशन में जिसमें हम और भी काउंसलिंग के बारे में डीप में जानेंगे कि हमको अपनी काउंसलिंग एक्टिविटी को कैसे लेके चलना है जिससे हम अपनी सक्सेसफुल काउंसलिंग करके एक अच्छे मेडिकल कॉलेज तक पहुँच सकें। Till then thank you very much for giving you valuable time. Keep studying, अच्छे से अच्छा स्कोर लेके आइए। जितना अच्छा स्कोर रहेगा चीज़ें उतनी ईजी हो जाएंगी आपके लिए। Thank you friends, so thank you so much friends.